Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सिक्स स्टैंडर्ड का civics lesson number three, rural local government bodies. Lesson को स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इस चैनल पे आपको सिक्स स्टैंडर्ड की हिस्ट्री, civics, साइंस और मैथ्स की भी वीडियो मिलेंगी। तो चलिए लेसन को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, इस लेसन में हमें डिस्कस करना है the gram panchayat, the panchayat samiti, the zila parishad, इनके बारे में हमें इंफॉर्मेशन देखनी है। उनके क्या फंक्शंस होते हैं, वो किस तरीके से काम करते हैं, ये हमें इस लेसन में देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Local government bodies play an important role in the regulation of social life. In our country, along with local bodies, the union government and the state government also participate in the work of regulation. तो देखिए स्टूडेंट, जैसे कि लोकल गवर्नमेंट जो बॉडीज़ होती है ये काफ़ी अच्छा, अ, क्या करते हैं, काम करती है, अच्छा रोल निभाती है, जिसके कारण हमारी जो सोशल लाइफ है ये अच्छे से रेगुलेट हो पाती है, अच्छे से चल पाती है। और हमारे कंट्री में जैसे कि लोकल बॉडीज़ हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, उसी तरीके से हमारे, अ, समाज में या फिर सोशल लाइफ को, अ, यहाँ पे प्रगति करने के लिए या फिर उनकी उन्नति होने के लिए यूनियन गवर्नमेंट और जो स्टेट गवर्नमेंट होता है ये भी यहाँ पे पार्टिसिपेट करता है कई सारे कामों में। तो किस तरीके से काम करते हैं ये हमें आगे देखना है। The local government bodies are broadly classified as a rural and urban local bodies. तो देखिए जब हम लोकल गवर्नमेंट की बात करते हैं तो इसमें दो टाइप्स हमें दिखेंगे या फिर हम कह सकते हैं इसे, अ, दो भागों में क्लासीफाइड किया जाता है, rural and urban local bodies में। In this chapter we will learn about the rural local government bodies. तो इस लेसन में हमें आज क्या सीखना है कि Rural Local Government Bodies क्या होती है, किस तरीके से काम करती है। The gram panchayat, panchayat samiti and zila parishad are the rural local government bodies that are collectively known as the panchayati, Panchayati Raj institution. तो देखिए स्टूडेंट, जैसे कि हमने देखा कि यहाँ पे दो पा-, पार्ट होने वाले हैं, जैसे कि rural and urban local bodies. इसमें जो Rural Local Government है इसमें आता है ग्राम पंचायत, पंचायत समिति एंड जिला परिषद। तो देखिए इसे ही कलेक्टिवली एक साथ अगर हम बोलेंगे तो उसे एक नाम दिया गया है पंचायती राज इंस्टीट्यूशन। उसके बाद यहाँ पे आपको देखना है, आपको एक ट्रायंगल जैसे दिख रहा है यहाँ पे और नाम दिए गए हैं गवर्नमेंट के कि union government, state government and local government होता है। The administration in our country is carried on at three levels. तो देखिए हमारे देश का जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है, जो भी राज्य कारभार चलता है, ये थ्री लेवल्स में होता है। तो कैसे? The administration for the entire country is carried out by the union government. Union government मतलब क्या होता है? केंद्र सरकार या फिर संघ सरकार जिसे हम कहते हैं। Subjects such as the defense, foreign affairs, currency, etc. are the jurisdiction of the union government. तो ये जो सारे काम होते हैं जैसे कि डिफेंस करना है हमारे देश को या फिर जो फॉरेन अफेयर्स, करेंसी होते हैं, इनके बारे में सारे जो भी, अ, क्या कह सकते हैं हम, जो भी काम होते हैं इनको कौन देखता है? यूनियन गवर्नमेंट, केंद्र सरकार देखता है।
At the second level is the state government और सेकेंड लेवल पे आता है state government. The state government of Maharashtra makes law related to law and order, health, education etcetera. तो अगर महाराष्ट्र का गवर्नमेंट है या फिर स्टेट गवर्नमेंट, मतलब हमारा स्टेट है महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र की जो सरकार होगी ये लॉज बनाती है related to law and order. उसके बाद आता है health, education etcetera. And the local government bodies work at the third level. और थर्ड लेवल पे कौन सा काम करता है गवर्नमेंट? लोकल गवर्नमेंट। और यही लोकल गवर्नमेंट के बारे में हमें अभी आगे देखना है। तो देखिए यहाँ पे आपको दिया है लोकल गवर्नमेंट बॉडीज़ को हमने क्या किया है, दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक आता है रूरल और दूसरा आता है अर्बन। और इस लेसन में हमें रूरल जो गवर्नमेंट बॉडी है उसके बारे में देखना है, जैसे कि ग्राम पंचायत है, पंचायत समिति है और उसके बाद होता है जिला परिषद। तो चलिए देखते हैं आगे क्या दिया है। ग्राम पंचायत, तो सबसे पहले हमें देखना है ग्राम पंचायत। तो ग्राम का मीनिंग होता है गांव। The gram panchayat looks after the administration of the village. तो देखिए ग्राम पंचायत ये कहाँ पे होती है, गांव से शुरू होती है। If the population of a village is less than 500, two or more such villages come under one gram panchayat. तो देखिए ग्राम पंचायत कहाँ पे बनती है, जिस गांव में 500 से भी कम लोग होते हैं, पॉपुलेशन होता है, लोक संख्या होती है, तो ऐसे दो या दो से ज़्यादा जो गांव होते हैं उनको जुड़ के क्या होती है, ग्राम पंचायत होती है। लेकिन अगर एक गांव में 500 से ज़्यादा अगर लोग हैं तो वहाँ पर भी ग्राम पंचायत बनती है। It is then called a group gram panchayat. लेकिन जैसे कि दो गांव है या फिर तीन गांव, तीन और ज़्यादा जो भी गांव है उनको मिलके अगर ग्राम पंचायत बनाई जाती है तो उसे क्या नाम दिया जाता है, group gram panchayat. The gram panchayat carries out the function related to water supply, electricity, registration of births, deaths and marriages. तो ग्राम पंचायत के कौन से काम होते हैं ये भी हमें यहाँ पे दिया है कि वाटर सप्लाई हो रहा है कि नहीं, इलेक्ट्रिसिटी सब लोगों को मिल रही कि नहीं, और जो बर्थ, डेथ, मैरिजेस उनके रजिस्ट्रेशन होते हैं ये भी काम किया जाता है। The office bearers and officers of the gram panchayat. तो ग्राम पंचायत के कौन कौन से ऑफिसर्स होते हैं, उनका काम क्या होता है, ये भी हम देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया है हमें sarpanch. The election to a gram panchayat are held every five years. तो हर पाँच साल के बाद ये इलेक्शन होता है। The elected members elect a sarpanch and deputy sarpanch from among themselves. तो जो भी लोग इलेक्ट होते हैं, मतलब चुने जाते हैं, सिलेक्ट होते हैं, तो उनमें से ही एक को सरपंच बनाया जाता है और दूसरे जो होते हैं उन्हें डेप्यूटी सरपंच बनाया जाता है उनमें से ही। The meeting of the gram panchayat are held under the chairmanship of the sarpanch. और जो भी मीटिंग ग्राम पंचायत की होती है ये किसके अंडर होती है, चेयरमैनशिप के जो सरपंच होते हैं। It is his responsibility to implement the development schemes of the village. तो देखिए गांव के लिए भी जो होते हैं अलग अलग स्कीम्स आते हैं, योजनाएं आती है, तो ये सरपंच की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो सारी योजनाएं होती है, स्कीम्स होती है, उनको अपने गाँव में इम्प्लीमेंट करना और लोगों तक पहुँचाना। The members of the Gram Panchayat can bring a motion of no confidence against a sarpanch who is not carrying out his responsibilities properly. तो देखिए कोई भी सरपंच बन जाएगा और अपना काम ठीक से नहीं करता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को नहीं पूरा कर पाता है, तो जो भी यहाँ पे ग्राम पंचायत के लोग हैं, मेंबर्स होते हैं, ये यहाँ पे एक्शन ले सकते हैं।
In the absence of the sarpanch the deputy sarpanch looks after the work of a gram panchayat. तो देखिए अगर सरपंच के एब्सेंस में अगर कुछ काम होता है तो उनको कौन संभालेगा यहाँ पे, जो डेप्यूटी सरपंच होते हैं। उसके बाद दिया है हमें ग्राम सेवक। He is the secretary of the Gram Panchayat. He is appointed by the chief executive officer of the Zilla Parishad. तो ग्राम सेवक कौन होते हैं, इसे सेक्रेटरी कहा जाता है ग्राम पंचायत का, और इन्हें अपॉइंट कौन करता है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो होते हैं जिला परिषद के, वो अपॉइंट करते हैं, सिलेक्ट करते हैं। His main function is to look after the day to day functioning of the Gram Panchayat. तो इनका जो काम होता है, ये काम क्या होता है कि डे टू डे पूरे दिन भर में ग्राम पंचायत का कौन सा काम चल रहा है ये उनको देखना होता है। And to explain its development schemes to the resident of the village etcetera. तो यहाँ पे उन्हें काम क्या होता है कि जो भी स्कीम्स होती है, योजनाएँ होती है डेवलपमेंट करने के बारे में, उनको एक्सप्लेन करना होता है विलेज के लोगों को, जो भी गाँव के लोग हैं उनको। Gram Sabha, the assembly of all the voters of the village और रूरल एरिया is the Gram Sabha. तो जो वोटर्स की जो असेंबली होती है रूरल या फिर जो विलेज की, इसे क्या कहा जाता है, ग्राम सभा कहा जाता है। It is the most important organisation of the people at the local level, और इसे काफ़ी इंपॉर्टेंट भी माना जाता है। It is binding to hold at least six meetings of the Gram Sabha in each financial year. तो देखिए एटलीस्ट वन ईयर में उनकी कम से कम सिक्स मीटिंग होनी चाहिए ग्राम सभा की। The responsibility of calling the meetings of the Gram Sabha is with the sarpanch. और ग्राम सभा की जो मीटिंग होती है ये सरपंच के साथ होना ज़रूरी होता है। In the first meeting of each financial year the Gram Sabha discusses the annual report and account submitted by the Gram Panchayat. तो जो फर्स्ट मीटिंग होती है हर एक साल की उनकी, तो उसमें उन्हें डिस्कस करना होता है एनुअल रिपोर्ट के बारे में, जो भी वार्षिक रिपोर्ट कह सकते हैं हम उनका, या फिर जो अकाउंट सबमिटेड किए जाते हैं, जो भी उनके काम, कितने काम उन्होंने किए हैं और कहाँ पे किए हैं, कौन से स्कीम्स अप्लाई किए हैं, गांव में इम्प्लीमेंट किए हैं, उनका रिपोर्ट उन्हें करना होता है। The suggestions of the Gram Sabha are convey to the Gram Panchayat. तो अगर ग्राम सभा जो होती है ये आ, क्या कर सकती है, अपने सजेशन भी दे सकती है ग्राम पंचायत को। The Gram Sabha gives sanction to the development schemes propose by the Gram Panchayat. तो ग्राम सभा क्या करते हैं, सैंक्शन करते हैं जो डेवलपमेंट स्कीम्स होते हैं, जो ग्राम पंचायत क्या करते हैं यहाँ पे, सॉरी ग्राम सभा के जो भी सेक्शन होते हैं यहाँ पे डेवलपमेंट स्कीम्स होती है, उनको इम्प्लीमेंट करना है नहीं करना है, ये प्रपोजल कहाँ पे जाते हैं, ग्राम पंचायत में, और उनसे ही वहाँ पे सैंक्शन हो जाते हैं। The Gram Sabha has the authority to decide upon which individuals deserve the benefits of government scheme. तो देखिए यहाँ पे ग्राम सभा डिसाइड करती है, ये अथॉरिटी, ये जो हक होते हैं ये ग्राम सभा को होते हैं कि कौन सी जो बेनिफिट्स होते हैं या फिर जो गवर्नमेंट स्कीम्स है किस इंसान को मिलने चाहिए, इंडिविजुअल्स पर्सन जो होते हैं किसको ये अप्लाई होता है, किसको बेनिफिशियल है, ये जो अथॉरिटी होती है ये ग्राम सभा को होती है। उसके बाद नेक्स्ट दिया है women's participation in the Gram Sabha. तो वुमेन्स, महिलाओं का पार्टिसिपेंट किस तरीके से होता है ग्राम सभा में, ये हमें यहाँ पे देखना है। A meeting of the women of a village is held before the meeting of the Gram Sabha. तो देखिए जैसे कि ग्राम सभा की मीटिंग होती है उससे पहले ये जो वुमेन्स होती है, वुमेन जो होती है यहाँ पे उनकी भी मीटिंग होती है गांव की। Here women feel free to discuss a variety of issues. तो जब सारी महिलाएं एक यहाँ पे एक साथ आ जाती है तो ये क्या करती है, डिस्कस करती है अलग अलग जो इश्यूज़ है उनके प्रॉब्लम्स है गांव के, उनके ऊपर डिस्कशन हो जाता है। देखिए यहाँ पे आपको पिक्चर में भी दिखाई देगा कि ग्राम पंचायत ऑफिस दिख रहा है और ये सारे लोग यहाँ पे जमा हुए हैं। तो इस तरीके से उनकी मीटिंग होती है पहले और अलग-अलग जो इश्यूज होते हैं उनके ऊपर डिस्कशन किया जाता है। They speak with greater concern about issues such as drinking water, prohibition, employment, fuel, health etcetera. They also suggest measures for bringing about necessary changes. तो ये लोग क्या करते हैं, जो भी उनके प्रॉब्लम्स है, वाटर से रिलेटेड हो, हेल्थ से रिलेटेड है या फिर बाकी के जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं, इश्यूज होते हैं, उनके क्या करते हैं ये लोग डिस्कस करते हैं या फिर जो कुछ उन्हें यहाँ पे अगर सोल्यूशन पता है तो उनको भी बताते हैं। Then they also suggest measures. अगर उनके पास कुछ यहाँ पे होते हैं ऐसे उपाय अगर होते हैं तो उनको भी ये क्या करते हैं, सजेस्ट करते हैं। अगर कोई नेसेसरी चेंजेस है तो इनको भी यहाँ पे डिस्कस किया जाता है। The source of revenue of the Gram Panchayat. तो देखिए इनके सोर्स क्या होते हैं, जो भी रिवेन्यू मतलब कर होते हैं या फिर टैक्सेस होते हैं, किस तरीके से मिलते हैं ग्राम पंचायत को, ये हमें यहाँ पे देखना है। The Gram Panchayat carries out many schemes and programs for the welfare of the village. तो देखिए गांव की वेलफेयर के लिए, भलाई के लिए यहाँ पे काफ़ी सारी जो स्कीम्स और प्रोग्राम्स होते हैं यहाँ पे गांव में इम्प्लीमेंट किए जाते हैं। For this purpose it requires money. और ये सारे काम करने के लिए पैसा तो लगेगा, तो ये जो मनी होता है, पैसा होता है, कहाँ से आता है? The Gram Panchayat raises these funds through different taxes. तो ये जो फंड होता है, ये सब पैसा आता है, ये कहाँ से आता है? अलग अलग जो टैक्सेस लगते हैं हमें, जो हम लोग टैक्सेस भरते हैं उसी से ये पैसा आता है। तो देखिए यहाँ पे आपको दिया है एक डायग्राम बना के, the source of revenue of the Gram Panchayat. तो कौन से सोर्सेस है? पहला आपको दिया है हाउस टैक्स। तो देखिए अगर आप अपने पेरेंट्स को पूछेंगे तो वो भी आपको बता देंगे कि हाउस टैक्स हमें लगता है। अगर हमारा खुद का घर होता है तो घर के लिए हाउस टैक्स हमें देना होता है। उसके बाद आता है वाटर टैक्स, जो पानी हम लोग घर में यूज़ करते हैं उसका भी टैक्स हमें भरना होता है। टैक्स ऑन वीकली मार्केट, अगर मार्केट जहाँ पे लगता है, जो दुकानें लगाते हैं उन लोगों को भी टैक्स भरना होता है। उसके बाद पिलग्रिमेज टैक्स जो होता है, जैसे कि तीर्थ यात्रा, तीर्थ क्षेत्र जो होते हैं उनको टैक्स देना होता है। And grants from Zilla Parishad and state government. तो इतने सारे जो अलग अलग यहाँ पे दिए हुए टैक्सेस, तो इन टैक्सेस के थ्रू ही यहाँ पे पैसा जमा होता है, जो कि लोगों के भलाई के लिए अलग स्कीम्स जो होते हैं, गवर्नमेंट स्कीम्स होते हैं, प्रोग्राम्स होते हैं, उनके लिए यूज़ किया जाता है। तो देखिए स्टूडेंट, आगे हमें देखना है पंचायत समिति और जिला परिषद, लेकिन इसके लिए हम देखेंगे ये सब सेकेंड पार्ट में। तो सेकेंड पार्ट को भी ज़रूर देखिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।